हलो एब्रीबान कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज बनाने जारी हूं बिल्कुल ही नए तरीके का डूर मेट इससे टेविल मैट भी बना सकते हैं या पूजा का आसन बना सकते हैं और देखिए अंदर हमने इसमें पत्ती पैटर्न डाला हु है तो वीडियो जरा साभी अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजेगा बैल आइकन को जरूर पैस कीजे ताकि हमारे वीडियो का नौटी वेकेशन आप तक पहुछ सके तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए सबसे पहले मैं फं कंप्लीट हो जाएगा तो यहां पर मैं 16 फंदे ले लेती हूं तो देखिए यहां पर 16 फंदे मैंने ले लिए हैं अब देखिए हम ऐसे बूल को घुमाएंगे एक फंदा हम यहां पर बढ़ा लेंगे तो देखिए यह एक हम यह काउंट कर लेंगे और एक हमने बुन लिय हम यलो कलर ले रहे हैं तो यहां से एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे ग्यारा फंदे हमने बुने, एक फंदा हमने बिना बुने छोड़ दिया और सलाई को हमने यह ऐसे पलट लिया, अब इस साइड में जो जैसा है उसको हम वैसे ही बना लेंगे इसको हम यहां पर ऐसे क्रोस कराएंगे, देखिए इस तरह से और यह पाच फंदे जो है, उनको हम ऐसे ही बुन लेंगे, यह देखिए अब देखिए हम पलट लेंगे, उल्टे तरफ से, फिर से हमें सलाई के उपर से ऐसे बुल को घुमाना है, एक फंदा बढ़ाना है, तो देखिए फंदा बढ़ गया, दो, तीन, चार, और पाँच यह पंदे जो हैं, यहां पर बॉर्डर करें, पाँच ही रहेंगे, अब इसको मैसे करेंगे, यहां से एक फंदा रेड बाला यलो में कनवर्ड कर देंगे, यह कनवर्ड कर दिया, आप देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्यारे, अब एक फंदा हमने यहां पर फिर से छोड़ दिया, सलाई को हमने यहां से पलट लिया, अब दो, यह तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, और देखिए इसको मैंसे, इसको इदर करेंगे, यह देखिए, इस तरह से हम अभी बनाएंगे इसको, तो यहां पर देखिए वापस, यह तीसरा फंदा हम बढ़ा रहे हैं, दो, तीन, चार, और पाँच, अब देखिए रेड वाला फिर से हम यलो से ब बना दिया हमने, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, और एक फंदा हमने फिर से छोड़ दिया, यह इसे पलट लेंगे, अब देखिए, ऐसे ही हम यहां पर इसको बनाते हुए, इधर एक फंदा बढ़ाते हुए, और एक यलो बाला रेड से, बुनते हुए, यह रेड वाला यलो से बुनते हुए और एक यहां पर छोड़ते हुए, हम यहां पर 10 फंदे चोड़ देंगे और 10 फंदे यहां पर हम बढ़ा लेंगे, फिर हम आपको दिखाएंगे, simple बुनना है, दोनों तरफ से इसको उल्टा-उल्टा ही बनाना है तो हमें 8 फंदे छोड़ने हैं, हमने 20 के एसाब से आपको बता दिया था, तो यहाँ पे देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 12, 16, 16 फंदे हमने लिए हैं, तो 8 फंदे हमें छोड़ने हैं, और 8 ही फंदे यहाँ पे हमें बढ़ाने हैं, तो देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, अब य ऐसे फंदे आपको यह करने हैं, देखिए इस तरह से, अगर आपने 20 फंदे डाले हैं, तो आपके यहाँ पे यह 10 फंदे बढ़ेंगे और 10 फंदे यहाँ पे छूटेंगे, अब देखिए, अभी तक हम कली को उपर के साइड ले जा रहे थे, एक एक फंदा, अब हम अंद से बना लेंगे, तो यह 5, 5 के 5 फंदे रहेंगे, अब यहां से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 10, एक फंदा हमें आगे से लेना है, यह फंदा हमने ले लिया, यहीं से हम पालट जाएंगे, इधर से हम ऐसे ही बनेंगे, जो जैसा है, उसको हम बैसे ही बना लेंगे, यह देखिए, अब इसको हम ऐसे क्रोस करा देंगे, यहाँ पर हमने इसको रैड गों आगे ले लिया और यह 5 फंदे जो हैं, इनको हम ऐसे ही बना लेंगे, अब हम पलट लेंगे, यहाँ पर हम पहले 2 का एक कर देंगे, उसके बाद देखिए, यह 2, 3, 4, और देखिए, य पांच एक फंदा हमने फिर से यलो बाला रेट कर लिया यहां से देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और दस अब एक फंदा में फिर से आगे से लेना गैफिंग को भरना है तो यह फंदा उठाके इसके साथ हम बुन देंगे और यहां इसे पलट जाएंगे अब ऐसे ही इसको पूरा लाश्ट तक हमें बुनना है यह देखिए इसको हम ऐसे प्रोस करा देंगे यह आगे लाएंगे दो तीन चार और पांच अब देखिए ऐसे ही यहां से हम यह यलो बाला एक फंदा रेड करते हुए यहां पर पहले दो काई करेंगे फिर हम यलो बाला रेड करेंगे एक फंदा हम यहां से लेंगे तो यहां तक हम देखिए एक दो तीन चार पांच पांच फंदे हम यह लेंगे और यहां पर पांच फंदे ही घटेंगे जब यह गटा के और लाश्ट वाला रेड फंदा भी बुन लेंगे तो देखिए यहां पर हमने एक एक फंदा ऐसे किया दो का एक और यहां पर इस तरह ऐसे अब इस रो में हम सारे फंदे इसी कलर से बुन लेंगे अब मेरे पास इस रो में देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फंदे यह नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, एक फंदा मियास लेंगे और देखिए यह सोले, सोले फंदे से हमने स्टार्ट किया था, तो अब मेरे पास इस रो में यह सोले फंदे आ गए है, अब यहां से हम इसको बना लेंगे और यहां से देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, और यह सोले यह देखिए यह देखिए, इस तरह से यहां पर यह आ जाएगा, अभी देखिए, हम यहां पर इसमें, अभी यहां से हम कोई भंदा नहीं गटाएंगे, दो रो हम इसकी रेड की ही बुन लेंगे, सोला फंदे हैं हमारे पास, तो सोला फंदे हम पूरे बुनेंगे, लाश्ट तक, तो यहां पर यह रेड की चार रो हो जाएगे, यह देखिए, इस तरह से, आप देखिए, इस फंदे को इधर से उतार लेना है, ताकि इसमें होल छोटा रहा है, और देखिए, यहां से हमने यह वाले फंदे ऐसे ही बुन लिए, पूरी रो हम ऐसे ही बुन लेंगे, तो यह य बनने के बाद बिल्कुल यह नया और अग डिजाइन है जो beginners आराम से बना सकते हैं अब सेम तरीके से दूसरी कली डालेंगे तो देखे यह, ऐसे हम गुमाएंगे अगली पत्ती हम ये गिरिन कलर की बनाएंगे तो देखिए सेम तरीके जैसे हमने नीचे के साइट बुनी है अब यह से ही बनाना है और यह चार कली में कम्प्लीट हो जाएगा यह देखिए चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस और ग्यारे एक फंदा हमने फिर से छोड अब यहां से हम पलट जाएंगे अब देखिए यहां से हमने आपको यह दूसरी कली इसकी श्टार्ट करके दिखा दी है और ऐसे ही आपको बनाते जाना है जैसे हमने यह नीचे वाली पत्ती बनाई है बिलकुल आसान है जो बिगनर्स आराम से बना लेंगे यहां पर देखिए इसको हमें ऐसे त्रोस कराना है इसको आगे लाना है और यह ऐसे बनाते जाना है आप देखिए यहां पर हम एक फंदा यह रैड का गिरीन से कनबढ करेंगे एक फंदा यहां पर बढ़ाएंगे एक नीचे के साइड में हम छोड़ेंगे तो ऐसे ही हम यहां पर आठ फंदे पहले बढ़ाएंगे जैसे हमने यहां पर यह बढ़ाए थे फिर हमने एक एक फंदा गटाया है तो ऐसे ही हम यह बना के complete करते हैं फिर दिखाते हैं आपको तो देखिए इस तरह से हमने ये चार कली बना ली है ऐसे यह यहाँ पर आ जाएगा तो अब देखिए हमने इधर से ये कली complete की अब इस side से हम इन फंदों को बंद कर देंगे ताकि यहाँ पर कोई ये देखिए एक रो हमने इधर से बनाई थी अब एक इधर से बंद कर देंगे तो यह से यह सिल जाएगा यहाँ पर ऐसे दो का एक करते हुए हमें बंद करते जाना है ऐसे तो हम यह बंद कर लेते हैं और फिर दिखाते हैं आप तो देखिए यहां पर हम 16 फंदे यलो कलर से ले लेते हैं इस तरह से, तो देखिए इसको हम यहां पर 16 फंदे हमने ले लिए अब इनको हम उल्टा-उल्टा बुनेंगे और लाष्ट में 2 फंदे हम बिना भुने छोड़ देंगे यह देखिए दो पंदे हमने छोड़ दिये यहीं से हम पलट लेंगे ऐसे दोनों तरफ से इसको ऐसे ही बुनना है उल्टा उल्टा बनाते हुए कम्प्लीट करना है तो देखिए इस तरह से हमने इसको बना लिया अब यहां से हम इस फंदे को उतार लेंगे धागा अपने तरफ करेंगे और यहां से देखिए दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारे और बारे दो हमने फिर से छोड़ दिए यहां से हम पलट लेंगे फिर से अब दो दो फंदे छोड़ते हुए हम इसको बनाएंगे कली को इस तरह ऐसे देखिए यह हो गया अब यहां से हम इस फंदे को उतारेंगे एक तरफ से बुनते एक तरफ से उतार लेते हैं तभी आपकी ऐसे फिंसिंग आईगी आपे तो दो तीन चार पाच 6, 7, 8, 9, 10, 2 हमने छोड़ दिये हैंसे पलट लिया ऐसे ही हम लाश्ट तक फंदे इसके छोड़ते हुए जाएंगे यह देखिए अब यहां से हम इसको उतार लेंगे धागा अपने साइड करके यहां दो तीन चार पांच 6, 7, 8, 2 हमने फिर से छोड़ दिये हैंसे फिर से पलट लिया यह देखिए भागा अपने साइड दो तीन चार पांच और 6 दो फिर से छोड़ दिये हैंसे पलट लिया 6 फंदे रह गए अभी मेरे पास इनको भी हम छोड़ देंगे दो दो करते हुए यह देखिए इसको तारा और यहां पे दो तीन चार चार फंदे बुनके दो हमने छोड़े ऐसे पलटा अब यहां पे एक, दो, तीन, चार अब देखिए यहां से हम यह दो फंदे ही बुनके हैंसे पलट लेंगे ऐसे और यह देखिए लाश्ट तक हमने दो दो फंदे छोड़ दिये यह आप देख सकते हैं पूरी वीडियो दिखाईए आपको एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट आर्दुने, सोले, सोले फंदे हमारे पास हैं अब देखिए यहां से हम इसको ऐसे सारे फंदे इसी कलर से बुनते हुए जाएंगे सोले फंदे हमारे पास इसमें हो जाएंगे तो देखिए, लाज तक हमने यह बना लिया तो ऐसे यह यहां पर एक कली बनके कम्प्लीट हो गई तो देखिए, अब हम यहां से इसमें रेड गलर लगा लेंगे ऐसे तो रेड कलर से यह हम बनाएंगे दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, पंदरे और सोले यह देखिए, यहां से अब यह दूसरी कली स्टार्ट हो गई इसमें तो अब देखिए, हम फिर से दो, दो फंदे इसके छोड़ते हुए, लाश्ट तक आएंगे, फिर हम सारे फंदे बुन लेंगे जैसे हमने यह यहां पर दो, दो फंदे छोड़ते हुए, मैं यहां दो फंदे तक गई, फिर हमने सारे फंदे बुन लिए, उल्टे तरफ से हमने यह कलर एड कर लिया, तो ऐसे ही हम देखिए, यह वाली कली हमने यलो बनाई, उसके बाद हम यह रैड बनाएंगे, फिर ब झाल झाल तो देखिए इस तरह से हमने ये चार पार्ट बना लिये हैं इसके यहां पर देखिए हमने एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच कली में इसको यहां से फिर हमने बंद कर दिया जब यह कली पूरी हो गई तो यहां तक हम बनाके ले गए उल्डे तरब से हमने इसको बंद कर यहां पर देखिए हमने यलो से फंदे डाले और दो कली रेड और एक ग्रीन और यहां पर दो कलियों में हमने ग्रीन से फंदे डाले फिर दो रेड फिर यहां पर हमने यलो का इस वाले का यह इसमें कली बना दिये तो इस तरह से हमने यह चार पार्ट बनाए हैं और इस तरह ऐसे हलका सा आपको ये खीच के सिलना पड़ेगा और आगे ये जब आप यूज करेंगे तो ये बिलकुल सही आ जाएगा ऐसे इस तरह ऐसे कि ऐसे देखे पूरा ये सिल देंगे हम कि मिलाते हुए अब देखिए बीच में जो होल है इसको भी हम देखिए पहले हम यहां पे एक नौट लगा देंगे ताकि यहां से यह खुले नहीं और खिचे नहीं धागा अब इसको हम ऐसे करके अच्छे से हम बंद कर देंगे इस तरह से खीच देंगे तो यह अपने आप बंद हो जाएगा एक बार हम और इसमें से निकाल देंगे ताकि अच्छे से यहां से खुले नहीं तो देखिए इस तरह से हमने इसको सिल लिया आप देखिए यह वाला यहां से हम ऐसे रखेंगे और इस साइड में यह यलो ब अब इसको सिलना आपको ऐसे ही है आप इसको देखिए पलट दें यहां से ऐसे और इस कौनर से लेके यहां से देखिए इस से मिलाते हुए आप से लेंगे ऐसे देखिए इस तरह से आपको धागा यह वाला लेना है पीछे साइड वाला ऐसे देखिए पूरा ये ऐसे ही हमें चारो तरप से सिल लेना है ये बाद में हम धागे जो हैं कहीं भी निकले हैं इनको हम बाद में कट करेंगे ताकि अच्छे से ये खुले नहीं फिर बाद में इसको अनर तक हम नहीं सिल लिया ऐसे आप इसको थोड़ा सा जब ये दो-चार बार यूंच होता है तो बिल्कुल सही आजागा कहीं बें यहां तक सिल देंगे और यह बाला यहां पर यह बाला यहां पर तो यह सिल देते हैं